Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे प्रोजेक्ट जो हम क्रिएट कर रहे हैं बुक ऐप, उसका आइकन कैसे सेट करते हैं। तो सबसे पहले हम बाय डिफ़ॉल्ट जो आइकन है उसको चेक कर लेते हैं। तो आइकन चेक करने के लिए आपको सबसे पहले मिप मैप को ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे मिप मैप पे आ चुका हूँ एंड इस फोल्डर को ओपन कर देना है। इसके बाद जो आईसी लॉन्चर दिखाई दे रहा है हम इसको भी ओपन कर देंगे एंड जितने भी आइकन है हम सबसे पहले देख लेंगे। तो आप देख सकते हो बाय डिफ़ॉल्ट ये आइकन है, बट हमें इस आइकन को चेंज करना है हमारे आइकन से। ओके, तो सबसे पहले हम इसके लिए आइकन क्रिएट कर देते हैं। तो आइकन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। तो मैं जल्दी से इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ। अभी मेरा कम्प्लीटली यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है। अभी मैं ब्राउज़र में चला जाता हूँ। ब्राउज़र में जाने के बाद आपको इजी ऐप आइकन इस वेबसाइट में जाना होगा। तो इसलिए मैं गूगल में आके यहाँ पे सर्च कर देता हूँ इजी ऐप आइकन एंड यहाँ पे आपको प्रेस करना होगा एंटर। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने कुछ यूआरएल शो हो गए इजी ऐप आइकन के। तो देख सकते हो आप, जैसे हमने इजी ऐप आइकन को सर्च कर दिए हमारे सामने फर्स्ट वेबसाइट ओपन हो चुकी है H T T P S easy icon dot com. Okay, तो इसको हम सबसे पहले क्लिक कर देते हैं एंड ओपन कर देते हैं। तो आप देखोगे easy app icon dot com में इसका इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो आपको यहाँ से क्या करना है, सबसे पहले एक कोई भी फाइल सिलेक्ट कर देनी है, मीन्स कोई भी इमेज सिलेक्ट करनी है जिसका आपको ऐप आइकन क्रिएट करना है। तो मैं चूज फाइल पे क्लिक कर देता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। आपको कोई भी ऐप आइकन आपके मर्जी से सिलेक्ट कर देना है। अगर बाय डिफॉल्ट आपको इसी आइकन को क्रिएट करना है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके भी इमेज लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अभी मैं ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम ओपन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे राउंड भी आ चुका है, फुल ब्लेड भी आ चुका है एंड लेगेसी भी आ चुका है। तो हम इसकी पैडिंग सेट करने वाले हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से फिट नहीं है, तो इसको फिट करने के लिए हम इसकी पैडिंग थोड़ी कम कर देंगे, माइनस में चले जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे जब से हम थोड़ा ज़्यादा बढ़ा रहे हैं तो इसकी पैडिंग कम होती जा रही है। ओके, तो आप देख सकते हो प्रॉपर साइज है, इसलिए आपको इसी माइनस थर्टी एट पे रख देना है। यहाँ से आप बैकग्राउंड का कलर भी चेंज कर सकते हो। तो आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, ये जो टिंट कलर है यहाँ से हम इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। ओके, अभी हम क्या करते हैं, आईसी लॉन्चर इसका नेम रख देते हैं एंड अभी हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमारा कम्प्लीटली यहाँ से वर्क हो चुका है। अगर आपको पता नहीं कि ऐप आइकन कैसे क्रिएट करते हैं तो मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना के रखा है। अभी हम डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने दो बॉक्स ओपन हो जाएंगे। तो iOS plus adaptive icon पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जनरेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको। थोड़ी देर में हमारे फाइल मैनेजर में ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। तो हम वेट करते हैं डाउनलोडिंग प्रोसेस होने तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुके हैं। तो मैं डाउनलोड में चला जाता हूँ फाइल मैनेजर को ओपन करके।
तो आप देखोगे कि थोड़ी देर में ये आईसी लॉन्चर क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी कंप्लीट होने वाली है हमारी आईसी लॉन्चर की फाइल। तो अभी यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। तो मैं सबसे पहले अगेन फाइल मैनेजर में चला जाऊंगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे टुडे मीन्स अभी हमने इसको क्रिएट कर दिया। ये जिप फाइल में होगी तो इसको सबसे पहले हमें कॉम्प्रेस करना होगा। तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है एक्सट्रैक्ट ऑल, इस पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे अगेन एक्सट्रैक्ट के लिए हमें पूछा जाएगा। तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ जल्दी से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अभी मैं इसको सबसे पहले इस फोल्डर को ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं टैप कर देता हूँ। हमें iOS के लिए नहीं क्रिएट करना है, इसलिए हम एंड्रॉयड पे क्लिक करेंगे। एंड्रॉयड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ओपन हो जाएंगे जो भी ऐप आइकन रहते हैं। तो मैं इसमें जाके आपको सबसे पहले शो कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये प्ले स्टोर के लिए आइकन होता है। अगर आपको प्ले स्टोर के लिए ऐप आइकन अपलोड करना है तो इसी 512, 512 पिक्सल को यूज़ करना होता है। बट ये जो आइकन होता है ये Android Studio में सेट करने के लिए होता है। ओके, तो मैं सबसे पहले आपको Android Studio में लेके चलता हूँ एंड कहाँ पे ऐप आइकन को सेट करना है ये बता देता हूँ। तो देखो ये जो मिपमैप फाइल है इसमें हमें इसको सेट करना होगा। तो हम सबसे पहले कंट्रोल प्रेस करेंगे एंड इस पर क्लिक कर देंगे कंट्रोल प्रेस करके। जैसे हम इस पर कंट्रोल एंड प्रेस करेंगे तो आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। तो मैं मिपमैप एम डी पी आई पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं book app, app source, main resource, ये जो फाइल है मिपमैप की वो ओपन हो चुके हैं एट द फाइल मैनेजर से। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे एंड इसमें पेस्ट करेंगे। जो हमने डाउनलोड किया ये जो दिखाई दे रहा होगा आपको डाउनलोड्स में, इसको हम कंप्लीटली कॉपी करेंगे एंड सेम यहाँ पे हमारा जो प्रोजेक्ट है इसमें पेस्ट करते जाएंगे। तो इसके करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसको कॉपी करना होगा मिपमैप एंड डीपीआई से S D P I, sorry L D P I पे कॉपी नहीं करना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एल डी पी आई आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको N A D P I, S D P I, M D P I, X S D P I, double X S D P I, triple X S D P I. Okay, तो इसलिए आपको यही फाइल सिलेक्ट करनी है जो वहाँ पे है। तो मैं इन सभी को सिलेक्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने सिक्स फाइल को सिलेक्ट कर दिया। आपको ध्यान में रखना है एल डी पी आई को सिलेक्ट नहीं करना है। तो मैं अभी कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड यहाँ पे फाइल मैनेजर में जाके इसको कंप्लीटली पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल we से। तो यहाँ से पूछा जाएगा replace the file in the destination, क्योंकि उसी नेम से ऑलरेडी फाइल्स अवेलेबल है। तो हम क्या करेंगे, न्यू फाइल से उसको रिप्लेस कर देंगे। अभी हम एक एक ओपन करके देखेंगे। सबसे पहले एस डी पी आई को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो अभी आपको नए आइकन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो मैं सबसे पहले इसको डिलीट कर देता हूँ, जो भी बाय डिफॉल्ट पहले से आइकन थे तो डिलीट पे हम क्लिक कर देंगे। एस डी पी आई का वर्क हो चुका है। सेम आपको एम डी पी आई भी करना पड़ेगा। मैं इसको दोनों को सिलेक्ट कर देता हूँ एंड डिलीट बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके, अगेन हम रिसोर्स में जाएंगे एंड यहाँ पे जो एक्स एस डी पी आई उसका भी सेम वर्क करेंगे।
इसको एंड इसको सिलेक्ट कर देंगे एंड डिलीट बटन पे प्रेस कर देंगे। अगेन हम double X S D P I के लिए भी सेम वर्क करेंगे। आईसी लॉन्चर जितने भी है बाय डिफ़ॉल्ट उसको डिलीट कर देंगे। And lastly mipmap triple X S D P I के लिए भी इसको डिलीट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमने कम्प्लीटली आइकन को सेट कर दिया। अभी हम देखेंगे सबसे पहले कि आइकन सेट हो चुका है क्या नहीं हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज हो चुका है IC launcher, IC launcher foreground and IC launcher round. मैं अभी इसको ओपन करता हूँ एंड इसको अभी क्लिक करके देखता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा आइकन प्रॉपर शो हो रहा है। अभी हमें क्या करना होगा, मैनिफेस्ट में जाना होगा। तो मैं सबसे पहले मैनिफेस्ट फाइल को ओपन कर देता हूँ एंड इसके बाद at the rate mipmap IC launcher को देखने के लिए यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करना होगा इस पे। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पे आईसी लॉन्चर अभी कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है। अभी हम सबसे पहले हमारे प्रोजेक्ट को मोबाइल डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं एंड देखते हैं कि हमारा जो भी आइकन है वो प्रॉपर सेट हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो जल्दी से मैं कनेक्ट कर देता हूँ प्रोजेक्ट को एंड्रॉइड मोबाइल के साथ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा मोबाइल डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। यहाँ पे जैसे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा तो हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो जाएगा। ओके, तो हम वेट करते हैं तब तक। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एरर शो हो रहा है। ठीक है, एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने N E D P I twenty six को चेक किया ही नहीं। तो सबसे पहले इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, कलर आईसी लॉन्चर बैकग्राउंड के नेम से कोई भी कलर नहीं है तो मैं इसको टूल बार के कलर से चेंज कर दूंगा, at the rate colour tool bar. Okay, I think अभी हमें कोई भी एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो अभी मैं रन ऐप पे अगेन क्लिक कर देता हूँ। बस यहाँ पे एक एरर था, एट द रेट जो कलर था उसको चेंज करना था आपको टूल बार में। यहाँ पे भी सेम अगेन एक एरर देखने के लिए मिल रहा है हमें, एक आईसी लॉन्चर के लिए था और एक आईसी लॉन्चर राउंड के लिए था। ओके, अभी हम क्या करेंगे, इसके लिए भी कलर सेम टूल बार का कलर सेट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे टूल बार का कलर सेट कर दिया है। अभी हमारा कम्प्लीटली आई थिंक अभी कोई भी एरर शो नहीं होगा। तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक करके देख लेता हूँ। आपको ये ध्यान में रखना है N E D P I twenty six के लिए भी चेक करना है। ओके, इसका कलर बाय डिफॉल्ट नहीं मिलता है तो आप कोई भी कलर यहाँ से चूज कर सकते हो आईसी लॉन्चर के लिए and by default IC launcher round के लिए। तो अभी आप स्क्रीन में देख सकते हो यहाँ पे जो Book App है ये सिर्फ हमारा बाय डिफॉल्ट जो पहले का बाय डिफॉल्ट आइकन रहता है वही आइकन था। अभी हम देखेंगे कि ये आइकन चेंज होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट है, अभी थोड़ी देर में ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है, Gradle build finish in 48 second and यहाँ पे इंस्टॉलिंग की प्रोसेस भी शो हो रही है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है लॉन्च सक्सेस। तो आप देख सकते हो जो पहले Book App था इसका आइकन अभी कम्प्लीटली चेंज भी हो चुका है। तो अभी हम सबसे पहले तो हमारे ऐप है उसको लॉन्च करके देखते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन ओपन हो रही है, Book App एंड नीचे मेरा नाम आ रहा है पावर्ड बाय रोहित। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Book App भी ओपन हो चुकी है। अभी हम सबसे पहले होम बटन में चले जाएंगे एंड चेक करेंगे कि हमारा ऐप आइकन शो हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हो Book App जो था अभी इसका ऐप आइकन आपको शो हो रहा होगा I hope. तो देख सकते हो अभी ऐप आइकन चेंज हो चुका है। मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ, ये जो हमारा Book App है यही हमारा था। तो इसका पहले बाय डिफॉल्ट जो आइकन था वही शो हो रहा था, बट हमने चेंज होने के बाद अभी कम्प्लीटली Book App आइकन का शो कर रहा है। तो I hope guys अभी आपको समझ में आएगा कि ऐप आइकन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में Book App के सर्च में इम्प्लीमेंट करेंगे। ये जो आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीनशॉट में सर्च बार, इसी को ही हम नेक्स्ट वीडियो में इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद एंड जय भारत।